हेलो फ्रेंड्स दिस अनु वेलकम टू एक्सिलेंस कोचिंग तो आज हम करने वाले हैं हीट एंड टेंप्रेचर का प्रेक्टिस सेट टू जो की क्वेशन्स हैं आपके वींस डिस्प्लेस्मेंट लौ पे एंड है आपका प्लैंग्स लौ ओफ रेडियेशन पे तो चलिए स् क्वेशन देखिए फर्स्ट कोशिन के है 37 डिग्री टेंप्रेचर इस इक्वल टू को टीक है 37 डिग्री टेंप्रेचर किसके एक्वल है और सारे देखू आंसर आपको फैरंहाइट में दे रखे हैं तो सबसे पहले आपको रिलेशन लिखना पड़ेगा सेजसियस में F minus 32 by 9, यही relation होता है आपका इन दोनों के बीच में, आपको Celsius, Fahrenheit and Kelvin, इन तीनों का relation अच्छे से पता होना चाहिए, निमेरिकस आए हुए हैं, तो चली, आपको किसमें करना है, Fahrenheit में, C की value आपको given है, कितनी है, 37 by 5 equal to, F आपको निकालना है, Fahrenheit में आपको निकालना है, minus 32 by 9, ठीक है, आप multiply कर दीजिए, 37 multiply 9 by 5, और यहां से क्या लिए आएंगे, प्लस में, 32, equals to क्या आजाएगा, आपका, F की value, हैना, equal to क्या आजाएगा, F की value, आप जब इसको पूरा solve करेंगे, देखे, करके देख लीजिए, कितना आजाएगा, ये, 3, 6, 99, 27, 36, 33 by 5, ठीक है, कैलकुलेशन चेक कर लेना, प्लस में, 32, equals to क्या आजाएगा, आपका, F, इसको जब आप पूरा calculate करेंगे, तो आपका आंसर क्या आजाएगा, 98.6 degree Fahrenheit, 98.6 degree Fahrenheit, ओके, ये आजाएगा आपका, तो correct option is, option D, बहुत ही simple है, आपको सिरफ ये relation याद होना चाहिए, और जो भी आपको given है, जिसमें change करना है, सिरफ उस तरीके से solve कर देंगे, ठीक है, इस टैप के बहुत सारे question आएँ हुए, अभी एक दो question और आएँगे, ठीक है, तो चलिए, next question देखते हैं, the temperature in the Fahrenheit scale corresponding to 253 Kelvin, देखो, यहाँ पर Kelvin और Fahrenheit की बात की है, तो relation हम किसका लिखेंगे, Kelvin और Fahrenheit का, देखते हैं, क्या होता है, Kelvin और Fahrenheit में, K-273 divided by 5 equals to F-32 divided by 9, यही relation होता है, तो इसको याद रखेंगे, ठीक है, यह तीनु ही relation मैंने आपको notes भी बनवाए हैं, ठीक है, तीनु को याद रखना है, आप क्या करना है, आपको K की value given है, 253 minus 273 divided by 5 equals to F-32 divided by 9, इसको आप यहाँ पर देखेंगे, तो यह minus करने पर कितना आ जाएगा, minus 20 divided by 5 equals to F-32 divided by 9, 5-4 जा, cancel हो जाएगा, इसे करेंगे, पूरा सॉग 9-36, और इसको इधर लियाएगे, प्लस में 32 हो जाएगा, तो यह आजाएगा, F की value, तो simple calculation है, ठीक है, कर लेंगे आप सभी, तो यह कितना आगे, minus 4 degree Fahrenheit, तो correct answer is option A, clear, any doubt, बहुत easy question है, दोनों same थे, जस्ट आपको formula पुट करना था, ठीक है, चलिए, next question देखते है, a cylinder of cross-sectional radius, 1 cm, ठीक है, आपको क्या given है, radius, and height given है, 4 cm, heated from 0 degree centigrade to 100 degree centigrade, एक रे, आपका क्या है, cylinder है, जिसका radius given है, और height given है, अब क्या किया जाएगा, उसको heat किया जाएगा, जब heat किया जाएगा, तो उसमें कुछ changes आएगे, किस-किस में changes आएगा, उसके radius में change आजाएगा, और उसकी height में change आएगा, क्योंकि वो क्या करेगा Baba क्रेगा sommesере एकस्पैंड करेगा एकस्पैंड करेगा तो उसके रेडियेस हाइट में क्या आएगा है जाएगा तो पहले वॉल्यूम आपका कुछ होगा और पार हीट हीच न होके उसका व्लूम कोछ और आएगा तो बस उन ओन्नों वॉलियूम का क्या निकालना है, आपको डिफरेंस निकालना है खिक है, तो देखो, कोफिशन्ट ओफ लीनेर एक्सपेंशन आपको गिवेन है, What will be the increase in the volume of the cylinder? Okay Original volume कुछ और होगा Original volume कुछ और होगा जो normal है और उसके बाद जो कि रेडियस आ थाएठ में उसके बाद उसका बालउम कुछ और आएगा तो दो जुँ और ही वालियम का difference आपको निकाले की कितना increase हुआ है तो चलिए देखिए सबसे पहले रेडियस आपको कितना गिवन है रेडियस कितना गिवन है आपको वन सेंटी मेटर एंड हाइट कितना गिवन है आपको 4 सेंटी मेटर तो सबसे पहले आप वॉल्यूम निकालो वीवन ये क्या हो जाएगा पाई आरवन का स्क्वेर एच ठीक है इसको आरवन कर लो पहला है तो इसको जब करेंगे तो आपका क्या आजाएगा आरवन कितना है वन और हाइट कित है 4 और पाई का पाई तो आपका वीवन कितना आ गया वीवन कितना आ गया 4 पाई ओ्के आप देखो जब हीट किया जाएगा तो उसके रेडियस में चेंज आएगा मानलो रेडियस क्या है आपका हाँर्टू इसका चेंज कैसे निकालते हैं आरटू इक्वोस टू आरवन प्लस अल्फा डिल्टा टी ठीक है यह फॉर्मुला भी मैंने आपको कराया है ओके तो देखिए आरवन कितना था इसका वन आरवन कितना था वन प्लस अल्फा कितना गिवन है अल्फा है न यह लीनियर एक्सपेंशन यह आपको गिवन है 4 multiplied 10 की एंड डेल्टा टी के है आपका चेंज इन टेंपरेचर टेंपरेचर कितना है 0 से 100 डिगरी यानि टेंपरेचर कितना आजाएगा जनरली आपका 100 बात समझ है सारी वैल्यू आपको गिवन है 1.04 सेंटीमिटर इसी तरह आप हाइट भी निकाल लेंगे है एच वन शोरी हाइट में हाइट में चेंज होगा हाइट में चेंज होगा हाइट में क्या चेंज होगा हैच वन, वन प्लस अलफा डेल्टा टी ठीक है यही आएगा तो बैल्यू पुट कर देंगे सारी ह olduğ ही इकॉर कर दिख घुएश टू H1 कितना है आपका H1 कितना था पहले 4 इसके बाद आगया 1 प्लस Alpha कितना आगया Again आपका 4 10 की पावर Minus 4 And delta T कितना हो जाएगा 100 सारी value को जब solve करेंगे तो आपका आजाएगा answer 4.96 96 ठीक है H2 आप कैलकुलेशन कर लेना का कैलकुलेशन में कुछ गड़ बढ़ हो तो चैक कर लेना ठीक है ओके अब हमें क्या निकालेंगे V2 क्यूंकि हमने R2 और H2 में चेंज देख लिया अब V2 निकालो V2 का फर्मूला क्या होगा पाई आर्टू का स्क्वेर पे यही होगा यहां देखे यह आजाएगा आपका कैलकुलेशन करेंगे तो 4.16 आएगा ठीक है 16 आएगा 96 नहीं आएगा 4.16 अब जब यहां पर आप V2 निकालेंगे तो यह हो जाएगा आपका पाई आर्टू कितना हो गया आपका आर्टू यह है आपका 1.04 का स्क्वेर और एच टू कितना हो गया आपका 4.16 ठीक है जब इसको सॉल्व करेंगे तो यह आजाएगा आपका 4.96 पाई ठीक है V2 कितना आजाएगा 4.96 अब आपको क्या निकालना था इन दोनों के वॉल्यूम का डिफरेंस तो चेंज इन वॉल्यूम कितना आजाएगा चेंज इन वॉल्यूम वी टू माइनस वीवन तो वी टू कितना आगया आपका 4.96 माइन पाई माइनस में वीवन कितना था 4 पाई वीवन कितना था आपके पास 4 पाई तो इसको जब कर देंगे आप तो यह कितना आजाएगा आपका 0.495 ठीक है 0.495 सिंपल आप वीवन और वी टू निकालो और दोनों का डिफ्रेंस कर दो तो यहां पर करेक्ट आंसर क्या जाएगा इदो खुर 0.48 दिया है तो लगभग इतना ही आए आएगा आपका ठीक है तो चलिए नेक्स्ट कोशन देखेंगे सिंपल कैलकुलेशन था बस थोड़ा सा कैलकुलेटिव था ओके चलिए यह आपका आया हुआ है दो जार एकिस में प्रीवियस एर में ही आया हुआ कोशन है नेक्स्ट कोशन देखते हैं कि दैन वाटर फ्रीज इस दा डिस्टेंस बिट्विन इट्स मॉलेक्यूल्स जब वाटर फ्रीज होगा जब वाटर क्या करेगा जमा होगा फ्रीज होगा तो डिस्टेंस क्या ओगा उनके बीच में इंकरीज होगा कलियर डिस्टेंस क्या होगा इंकरीस होगा नेक्स्ट कुशन को क्रांस परेंस जञ आफ मॉलेक्यूल कि फ्रॉम दि भी वेपर face to the liquid phase वेपर से लिक्विड में आना यह सभी प्रोसेस तो आपने पढ़ी होगी वेपर से लिकुड में कब आता है कॉंडनसेशन में ओके तो कंडनसेशन इस करेक्ट आंसर नेक्स्ट कोशन देखते हैं वर्क डन बाई आईडियल गैस वैन इट एक्सपेंस फ्रॉम वॉल्यूम वीवन टू वीटू अंडर कॉंस्टेंट प्रेशर तो वर्क डन क्या होता है अंडर कॉंस्टेंट प्रेशर वो होता है पी वीवन माइनस वीटू सिंपली आप यह वर्क डन देखते हैं वर्क डन क्या होता है पी डिल्टा वी ठीक है यही पढ़ा है अपने वर्क डन क्या होता है under constant pressure w equals to p delta v so delta v क्या होगा आपका v1 minus v2 change in volume चली next question thermal conductivities of brick and pine wood are respectively this आपको क्या गिवन है thermal conductivities यानि की के की value आपको गिवन है ठीक है के की value आपको गिवन है किसकी brick की और pine wood की ये गिवन है what thickness of brick has the same insulating ability at 5 cm of pine thickness आपको निकालने है यानि की कही न कहीं आपको length निकालने है तो सबसे पहले आप इसका एक formula देखेंगे ये होता है rate of conduction यानि की जो heat का transfer हो रहा है वो directly proportional होता है आपका area के change in temperature and inversely proportional होता है length के ठीक है ये formula आपको मैंने करवाया है notes में check कर लेना ठीक है तो dq by dt इसको आप directly proportional को किसमे चेंज कर सकते हैं के टू अपॉन एल टू ठीक है के वन और एल वन आप मान लो ब्रिक का thermal conductivity है और length है ठीक है and k2 और l2 किसका मान लेंगे हम pine wood का तो हमें किसकी thickness निकालनी है ब्रिक की किसकी निकालनी है ब्रिक की ये किसके लिए है ब्रिक के लिए और ये किसके लिए है pine wood के लिए ओके तो हमें ठीकनेस निकालनी है ब्रिक की यानि के हमें L1 निकालना है बस you have to put all the values thermal conductivity तो गिवन है ब्रिक की कितनी गिवन है 0.6 0.6 डिवाइड़ भै 0.6 डिवाइड़ भै लवन आपको निकालना है एंड के टू कितना गिवन है 0.13 डिवाइड़ बै लटू आपको गिवन है 5 सेंटी मेटर बस सिंपली आप इसको 0.6 मुल्टिप्लाइ 5 डिवाइड़ भै जीरो पॉइंट थर्टीन आप इसको पूरा सॉल्व कर लीजिए आपका करेक्ट आंसर आजाएगा कितना आजाएगा आपका आंसर इसको आप पॉइंट को सेल्व कर लेंगे 6 बाइट 10 यह हो गया आपका 13 मुल्टिप्लाइं हंडर उपर और यह हो गया मुल्टिप्लाइं में फाइव और फाइव तो इसका लगभग आंसर आपका क्या आजाएगा इसका आंसर क्या आजाएगा 23 पॉइंट सम्थिंग करके आएगा ठीक है इसको आप कैलकुलेट कर लेंगे यहां से तो आप जब कैलकुलेट करेंगे तो 23 पॉइंट में सम्थिंग आंसर आएगा तो आप आप प्रॉक्स क्या लगाएंगे 23 cm okay चलिए next question two ends of a metal rod are maintained at temperature 100 degree centigrade and 110 degree centigrade two ends of a metal rod are maintained at temperature ठीक है एक मैटल की क्या है रोड है एक ये वाला end है एक ये वाला एंड है इन दोनों पर temperature आपका क्या है maintain है एक पर मानलो हंड़र्ड है कि अरेक पर कितना है 110 degree centigrade है जब यह 100 से 110 डिगरी में जा रहा है तो यह कितना हीट फ्लो कर रहा है रेट ओफ हीट फ्लो कितना है फोर जूल पर सेकिंड ठीक है जब डिफरेंस कितना है 10 डिगरी का है तो रेट ओफ हीट फ्लो कितना हो रहा है फोर जूल पर सेकिंड तो अग पूछा है if the two ends of a metal rod are maintained at temperature 200 and 200 अब इसी को मान लो इसका temperature 200 कर दिया और यहां पर कितना कर दिया 210 डिगरी कर दिया तो अगेन आप देखेंगे एक कि temperature का difference कितने है 10 degree centigrade ही है जब temperature का जो difference है वो 10 degree centigrade है तो उसमें भी rate of heat flow कितना होगा same ही होगा ठीक है क्योंकि temperature का difference same है तो rate of heat flow भी same होगा जब temperature आप कर देंगे तो वो भी कितना होगा 4 Joule per second ओके temperature का difference same तो rate of flow of heat भी same होगा ओके चलिए next question when a metal rod is heated it expands because जब आप metal की rod को heat करें ठीक है linear expansion वाले question है expansion करवाया ना आपको linear volume ठीक है aerial expansion तो यही पुछा गया कि जब metal की rod को heat किया जाता है तो expand होता है क्यों होता है actual में क्यों होता है क्योंकि उसके जो atoms के बीच का distance है वो बढ़ जाता है ठीक है simple सा conceptual question है distance बढ़ जाता है atoms का तो वह चीज़ expand हो जाती है ओके चलिए next question the coefficient of thermal conductivity of a metal plate depends thermal conductivity यानि की k ठीक है coefficient of thermal conductivity of metal किस पर depend करेगा temperature difference thickness area या none of the above तो इन में से किसी पर भी depend नहीं करेगा thermal conductivity जो होता है वो नेचर पर depend करता है nature of metal different different metals का thermal conductivity भी अलग-अलग होता है ठीक है तो particularly किस पर depend करता है nature of the metal पर पर ओके तो next question देखते हैं तो गुड़ एब्सॉर्बर अफ हीट इस अ गुड़ रेडियेटर ऑफ हीट आलसो जो भी object है वो एब्सॉर्ब जितना करेगा उतना ही रेडियेट करेगा उतना ही रिफ्लेक्ट करेगा ठेक है यह अपने black body में पूरा notes मैंने आपको करवाया है तो यह जो statement थी वो किसकी थी किर्चॉफ लॉकी ओके किर्चॉफ लॉकी definition यह है कि जो गूड एब्सॉर्बर होता है वो गूड रेडियेटर भी होता है ओके नेक्स्ट कॉशन देखते हैं और यह देख लीजे कितनी बार पूछा गया है यह कॉशन ठीक है next question according to winds displacement law maximum wavelength related to absolute temperature बहुत easy question है simple आपको winds displacement law पता होना चाहिए क्या होता है winds displacement law जो lambda होता है maximum wavelength जो होती है वो inversely proportional कि इसके होता है temperature के ठीक है यह हमने करा हुआ है ठीक है नोट्स मैंने बनवाए हुए है इसके जो मैक्सिमम वेवलेंथ होता है वो inversely proportional किसके होता है absolute temperature के तो inversely proportional आ जाएगा इसमें ओके नेक्स्ट कुश्चिन विन्स डिस्प्लेस्मेंट लौ इस देखो या आपको रिलेशन्स दे रखे हैं और कितना important है यह को हर बार पूछा गया है यह विन्स डिस्प्लेस्मेंट लौ स्टीफन बोस्में प्रांक्स लौफ रेडियेशन यह बहुत ही important topic है heat and temperature में जहां आपके question बनते हैं आप देखेंगे heat and temperature में topics तो बहुत सारे हैं ठीक है हर एक unit में topics बहुत सारे होते हैं लेकिन हमारा main focus कहां होना जहां से question पूछे जाते हैं ओके अभी heat and temperature में देखो तो बहुत सारे इसे topics हैं जो कि सिर्फ आपकी knowledge के लिए उनसे question नहीं पूछे गए ठीक है question कहां से पूछे गए एक तो वही आपके जो scale हैं तीनों Celsius Fahrenheit and Kelvin ओके इसके बाद यह आपका black body बहुत ही important है Stephen Boseman law यह सारे black body में ही आ जाते हैं आपके वींस displacement law Planck's law of radiation ओके और जितने भी relation है इसमें वो सभी बहुत important है question 100% आए हुए आपके ठीक है तो इन topics related numericals आपको left नहीं करना है और मैं भी आपको यहां पे वो सारे question लेकी ही यारी उन topics related तो मैं लेके ही आए जितने भी previous year में आए हुए है previous year के अलावा आप extra questions की practice भी करते रहें ठीक है तो देखी यह question कितना important time wins displacement law का अभी मैंने आपको कराय कि जो maximum wavelength होता है वो inversely proportional होता है क्या temperature के तो अगर आप इसको करेंगे तो इस तरह से भी लिख सकते हैं lambda t is equals to constant के तो correct option is this one a okay any doubt I hope without नहीं होगा next question a spherical black body of 10 centimeter radius is maintained and this what is the power radiated power radiated यानि कि आपका आगया Planck's law of radiation ठीक है Planck's law of radiation इसमें आपने एक simple देखो इसमें आपको radius गिवन है temperature गिवन है and power radiated power radiated यानि की e equals to sigma a t की power t की power 4 ठीक है यह बहुत ही important है formula ठीक है यह power radiated का बहुत ही important formula है इसको याद रखेंगे बस आपको इसमें सारा value put कर देना e की value ही हमें निकालनी है e equals to sigma कितना गिवन है आपको 5.67 multiply 10 की power minus 8 multiply देखो area की बात है area क्या spherical है spherical का area क्या होता है sphere नहीं spherical मत्तब वही बात होगी spherical sphere इसका जो area होता है वो होता है 4 pi r का square multiply t की power 4 temperature देखो centigrade में है तो इसको सबसे पहले है तो centigrade को आपको जादा तर किसमें चेंज करना है Kelvin में तो 327 Kelvin में चेंज करने के लिए क्या कर देना पड़ेगा इससे 273 यह तो आता ही होगा सभी को तो यह कितना आ गया 600 तो यह क्या लिग देंगे आप यहां पे 600 की power 4 ओके तो बस यह सारी वैल्यूस करेंगे 5.67 मल्टिप्लाइट 10 की power माइनस 8 4 पाई कितना रख सकते हैं आप यहां पे 3.14 रख सकते हैं 22 बटे साथ रख सकते हैं मल्टिप्लाइट और कितना गिवन है 10 cm ठीक है कितना गिवन है 10 cm यहां पर जो यूनिट है वो मिटर स्कॉर में तो आप इसको चेंज कर लेंगे कि अगे चेंज करेंगे तो यह कितना आज आएगा 0.1 ओके इसका स्कॉर है तो यह स्कॉर हो जाएगा और यह 600 का की की पावर 4 इसको जब आप सॉल्व कर लेंगे ठीक है 0 करके सेप्रेट और 66 करके पूरा सॉल्व कर लेंगे तो आप देखेंगे इसका अंसर लगभा कितना आजाएगा 923 वाट वाट क्यों लिखाए क्योंकि पावर की बात है की की आप सब्सक्राइब करेंगे अपको पता है तो आपको अप्रोक्सिमेट करके शौट करके आँसर निकालने का कोशिश करना है यह सिंप्ली आपको क्या याद होना चाहिए था इसका फॉर्मुला ओके तो आज के लिए इतने ही क्वेशन आई तिंक ये 15 क्वेशन्स मैंने आपको करवाए हैं जो कि आपके विंस डिस्प्लेस्मेंट लॉसे एंड प्लांक्स लॉफ रेडियेशन से और कुछ क्वेशन आपके टेंप्रेचर से रिलेटर क्वेशन से ठीक है अभी और भी एक प्रैक्टिस सेट आएंगे इंसे रिलेटर आई होप कि ये सेशन आपके लिए बहुत ही हैल्फुल हुआ होगा तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में थैंक यू